Yo welcome back guys, कैसे हो आप सभी लोग? तो आज की वीडियो में car for sale simulator की ऑटो बैक प्रॉब्लम या जिनके गेम ओपन ही नहीं हो रहा, मतलब ओपन करते ही कट हो जा रहा है और ब्लैक स्क्रीन जैसे प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे। एंड जिसके पास लो एंड डिवाइस वाले मोबाइल है तो हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद उन लोगों का थोड़ा दिल टूट जाए, तो आपको पहले से ही सॉरी बोल देता हूँ। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले ये वीडियो पर्सनली आप लोगों के कहने पर बना रहा हूँ, क्योंकि मेरे वीडियो में ज्यादातर एक ही कॉमेंट आप लोग करते हो, मेरा गेम चालू होने से पहले ही कट हो जा रहा है या किसी का ऑटो बैक हो रहा है और ब्लैक स्क्रीन भी। तो इसी वीडियो में बताऊंगा ये सब प्रॉब्लम क्यों हो रहा है और इसका सॉल्यूशन क्या है। तो गाइस, जिन लोगों का ऑटो back problem हो रहा है इसे क्रैश प्रॉब्लम बोलते हैं, और जिनका ब्लैक स्क्रीन हो रहा है ये कुछ बग होगा। मुझे पता है आप लोगों को ये सब पहले से पता होगा, लेकिन मेरी पूरी बात सुन लो। ये जो क्रैश और बग प्रॉब्लम है इसे पिछले अपडेट में फिक्स कर दिया था, लेकिन जिनके पास लो एंड डिवाइस वाले मोबाइल है, मतलब दो या तीन जीबी रैम वाले, तो इनमें से कुछ लोगों को छोड़कर सबके मोबाइल में क्रैश और बग प्रॉब्लम हो रहा है। मतलब समझ रहे हो, अपडेट में फिक्स होने के बाद भी जिनके पास लो एंड डिवाइस है उनके मोबाइल में अब भी क्रैश और बग प्रॉब्लम हो रहा है। और जहां तक मुझे पता चला इसका कारण है car for sale वालों तो अच्छा अच्छा अपडेट ला रहे हैं, लेकिन ये अपडेट लो डिवाइस में सपोर्ट नहीं कर रहा, इसलिए अपडेट आने के बाद भी कई लोगों का क्रैश फिक्स नहीं हुआ और किसी का अपडेट तो प्ले स्टोर पे दिख ही नहीं रहा। और तो अभी जो लोग गेम को डाउनलोड कर रहे प्ले स्टोर से खेलने के लिए, उनका गेम ओपन ही नहीं हो रहा। और ये सारा प्रॉब्लम सिर्फ एक चीज की वजह से हो रहा है कि इस गेम के नए नए अपडेट लो एंड डिवाइस वाले मोबाइल में सपोर्ट नहीं कर रहा। तो गाइज, मुझे इसका फिलहाल एक ही सॉल्यूशन मिला जो आपको बताता हूँ। car for sale का ओल्ड वर्जन जो सबसे पहले लॉन्च हुआ था, आप उसे गूगल पर सर्च करके इजीली डाउनलोड कर सकते हो और उस ओल्ड वर्जन को खेलोगे तो ये सब प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन ओल्ड वर्जन में आपको नए नए फीचर्स नहीं देखने मिलेंगे जो अभी के car for sale की अपडेट में आया है। लेकिन गाइज और एक बात, जिनके मोबाइल में अभी भी थोड़ा बहुत गेम चल रहा है वो ओल्ड वर्जन को डाउनलोड मत करो, आगे की आने वाली अपडेट लो एंड डिवाइस में सपोर्ट करने लगे। और तो I think इसके नेक्स्ट अपडेट आने में कुछ ही दिन बाकी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो देख लेना, कमेंट बॉक्स में लिंक पिन कर दूंगा। बाकी जिसका गेम एकदम ओपन ही नहीं हो रहा वो ओल्ड वर्जन को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो आज की वीडियो यहीं तक। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो एक लाइक कर देना और एक सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो और भी आने वाली है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।